यहां पर मनीशा रानी को काफ़ी ज़्यादा डी मोटिवेट किया गया है यह बात तो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दी जो कि मैंने नोटिस किया था पर अब जो है सोशल मीडिया पर भी लोगों को समझा चुका है सोशल मीडिया पर मेरे कमेंट सेक्शन में हर जगा पर यही बात बोलते होए नजर आ रही है लोग की भई मनीशा को जो है काफ़ी ज़्यादा डी मोटिवेट किया गया है जहां पर मनीशा ने जो बात बोली थी कि हम जैसे हैं हम वैसे ही घर के अंदर रहेंगे क्योंकि हम ऐ ऐसे ही है प्रोमो में दिखाया गया प्रोमो को तोड मरोड के बात की गई और एक्चुली में ऐसी बाते दिमागों में डाली गई जहां पर मनीशा जो है डी मोटिवेट हो जाए यानि कि जहां पर मनीशा अपने स्ट्रॉंग पॉइंट रख रही है सबकी बैंड बजा र रही है तो क्या ये मेकर्स डर चुके हैं कि भाई जिसको हम आगे लेके जाना चाहते हैं उसका तो ये पत्ता साफ कर रही है हमने तो ये सब चीजें सोची नहीं थी ये तो एक्चुली में आगे जा रही है तो ये सब चीजें हैं जो कि मैंने आप लोगों को भी बोली थी और सोशल मीडिया पर लोग भी बोल रहे हैं कि काफी ज़दा डी मोटिवेट किया गया है जो कि हमें अच्छा नहीं लगा है हाँ फुकर इंसान ने अच्छी बाते बोली है एक दोस दोस को बोल सकता है बर शरयाम पूरी पब्लिक में सबसे पूछ के कि तुम वैसे नहीं हो तुम अंटर्टेनिंग नहीं हो ये नहीं है वो नहीं है तो जददिद के साथ क्या पूरी फ्लटिंग करने के लिए लग जाए क्या क्या सिरफ अपना बिहारी एकसेंट बस चालो करके ये वो ऐसा वैसा बस वो ही लगे क्या अपने पॉइंट अफ यू ना बोले अपने आक्चुली में मुद्दे ना मुद्दो में स्टैंड ना ले ये सब चीज़े चाहते हैं इसलिए डी मोटिवेट किया है क्यों कि मनीशा रानी बहुत स्ट्रोंग है और ये चीज़ तो भई आपको और हमें पता चल ही गया है सोशल मीडिया पर बहुत ज़दा भड़क र तो ये चीज़ पक्का बता चल्गी कि ये चीज़ जो है makers करते हैं makers script लिखते हैं और उसके सहारे ये pop-a-pop-a बन के बज ब़लते रहते हैं और Salman Khan तक भी ऐसी बाते बोलते हैं कि स्क्रिप्ट के खुद सही गलत नहीं जानते कि और सही गलत क्या है सही क्या हैarta कि बस जो बोल झाल